नेता विरोधी दल विजय कुमार सिन्हा ने आज प्रेस कॉन्फरेंस करके सरकार पर भरष्टाचार का आरोप लगाया कहा है कि ये भरष्टाचार जो है सिधा-सिधा मुखमंत्री कारियाले से हो रहा है हमारे साधिस्वक्त जेडियू के प्रवक्ता है अभिजयक जाजी अ अंदर प्लिटिकल फ्रेस्टेशन के सिस्तर का है कैसी बेचैनी है उनके अंदर सत्ता से बेदखल होने की और जब ये लोग नितीश कुमार जी के सहयोगी की रूप में काम करते थे सब कुछ उन्हें अच्छा और बहतर दिखता था और जैसे ही कुछ समय पहले ही विपक् पाई जाए किसी भी डिपार्टमेंट की तरफ से कुछ ऐसे अधिकारी हों जो गलत काम में सनलिप तो उन चीजों को आरेंटिफाई करके निशित रूप से कारवाई की जाए और आपने देखा है कि कई बार कारवाई करके नजीर भी पेश की गई है तो इस तरह के बयान स दिखता है कि वह लो प्लिटिकली बड़े बेचायन है और चाहते हैं कि कैसे जल से जल सरकार की छवी दो मिल्की जासे साथ निश्चे योजना की वो बात कर रहे हैं, मुकमत निश्चे योजना में बरे पैमाने पर भरस्टा चार होता आ रहा है, हमने विजय कुमार सिना जब ध्यक्स ते विधान सभा के तो उस वक्त पी वो ठाने की कुछिज करते रहे हैं, सदन में और भी लोग उठाया करते अगर आपको कहीं गरबड़ी दिखाई पड़ रही थी एक लंबे समय से, तो आपको पहले पताना चाहिए था, ऐसा क्या है कि आप विपक्ष में आ गाए हैं, तभी बता रहे हैं, तो यह दिखता है कि आप निकेटिव पॉलिडिक्स के परिचायक है और ये चीजे बहु इसे रिटर नितिश कुमार लाना चाहता है, लालू राज अस्थापित करना चाहता है। की स्थापना हो ही नहीं सकती है। क्राइम मिनिस्टर के रूप में वो पर्फेक्ट है, उनके अंदर सारे गुन हैं, तो सारी चीजे उनके अंदर हैं, तो बिहार के लोगों की उमीद बनना तो बहुत सुभाविक है। क्या करेंगे कि 14 वाले 24 में फिर से नहीं आएंगे। विपक्ष के लोग लामन्द होंगे, इसके लिए हम सभी लोग परियास करेंगे, हमारे नेता परियास करेंगे, एक स्ट्राड़ीजी बनेगी और निशित रूप से करेंगे